Vitara Brezza ये गाड़ी लॉन्च के बाद काफ़ी पॉपुलर हुई थी और काफ़ी सेल भी होती थी, लेकिन अब टाइम के साथ आउटडेटेड फीचर्स और लुक की वजह से इसकी सेल्स काफ़ी डाउन हो चुकी है और इसी वजह से Maruti Suzuki अब इसका न्यू मॉडल लॉन्च करने वाली है, वो भी नए लुक्स और बढ़िया फीचर्स के साथ। तो आज बात करते हैं इस गाड़ी के बारे में। So without wasting any time let's get started. तो सबसे पहले बात करें इसके लुक्स की, तो इस बार इसमें हमको काफ़ी नई और बोल्ड लुक्स मिलती है, जिसमें फ्रंट में tri beam LED head lamps मिलती है और नीचे LED fog lamps and indicators मिलते हैं। फ्रंट ग्रिल पहले वाली से काफ़ी डिफरेंट मिलती है, वो भी क्रोम की फिनिशिंग के साथ, लेकिन वहीं बम्पर सेम पहले वाला ही मिलता है। पीछे की तरफ भी हमको फुल्ली LED tail lights मिलती है और काफ़ी बड़ी मेटल की स्किड प्लेट भी मिलती है। तो ओवरऑल गाड़ी की लुक्स काफ़ी मस्कुलर और बोल्ड मिलती है। इसमें हमको 18 इंच के बड़े सिल्वर फिनिशिंग एलॉयज़ मिलते हैं, जो कि काफ़ी मस्त लगते हैं। बात करें इसके फीचर्स की, तो पहली Vitara Brezza में कुछ खास फीचर्स नहीं थे, लेकिन इस बार इसमें हमको काफ़ी अपडेटेड फीचर्स मिलते हैं। जैसे इसमें हमको 10 इंच की काफ़ी बड़ी TFT display मिलती है, डिजिटल MID मिलती है, जिसमें गाड़ी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली है। गाड़ी में हमको वायरलेस चार्जिंग दी गई है और काफ़ी बड़े साइज की पैनोरामिक सनरूफ भी इसमें हमको मिलती है, जो कि आजकल हर गाड़ी में होनी चाहिए। एंड और भी बहुत सारे बढ़िया बढ़िया फीचर्स जैसे cruise control, electronic adjustable seats, cooled glove box, electronic ORVMs इस गाड़ी में हमको मिल जाते हैं। और ये गाड़ी 6 speed manual and automatic transmission के साथ आएगी। बात करें गाड़ी के इंजन स्पेक्स और परफॉर्मेंस के बारे में, तो नई Vitara Brezza में हमको 1.5 लीटर का 4 सिलेंडर टर्बो इंजन मिलता है, जो कि 110 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करता है। तो परफॉर्मेंस के मामले में भी ये गाड़ी काफ़ी सही होने वाली है। और नई Vitara Brezza में हमको 328 लीटर का बूट स्पेस मिलता है और 48 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है। तो अब लास्ट में बात करें इसके प्राइस और इसकी लॉन्चिंग के बारे में, तो नई Vitara Brezza का एक्सपेक्टेड प्राइस 8 लाख से स्टार्ट होगा और इसका टॉप मॉडल 12 लाख तक जाएगा, जो कि इतने बढ़िया लुक्स, फीचर्स और परफॉर्मेंस के हिसाब से काफ़ी बढ़िया है। और ये गाड़ी 2021 के लास्ट या फिर 2022 के स्टार्टिंग में लॉन्च होगी। तो देखते हैं और वेट करते हैं इस SUV का। तो फिर आप कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये नई Vitara Brezza कैसी लगी, और वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। मैं मिलता हूँ आपको इसके नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.